नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप लोग का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं Geography का लेसन नंबर नाइन, जिसका नाम क्या है स्टूडेंट, Agriculture. तो Agriculture मतलब क्या होता है? आप बोलेंगे खेती। जी हाँ, आप एकदम सही बोल रहे हो, खेती ही होता है। Agriculture का जो मेन, मतलब मेन चीज़ इसमें क्या आती है, खेती आती है। लेकिन और बहुत सारे बिजनेसेस हैं जो इसके अंदर आते हैं। बिजनेस मतलब जैसे कि एक किसान जो रहता है वो खेतों में फसल भी उगाता है और उसी के साथ साथ वो जो ये एनिमल्स वगैरह होते हैं उनको भी पालता है, है कि नहीं, काउ एंड बफेलोज, ठीक है। तो वो काम कौन कर रहा है, किसान कर रहा है, ठीक है। तो ये सभी काम किसके, किस में आते हैं, ये सभी भी Agriculture में ही आते हैं, ठीक है। तो इस लेसन में हम लोग किसके बारे में पढ़ने वाले हैं बताइए, Agriculture के बारे में पूरा एकदम अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और कौन-कौन से यहाँ पे आ, मतलब बिजनेसेस होते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे स्टूडेंट। तो बस आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा ये लेसन पढ़ के। यहाँ पे आप बहुत सारी नई नई चीज़ें सीखोगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करने वाले हैं, पता है किससे, ये जो आपको फिगर दिखाई दे रहा है ना, देखो आपके सामने चित्र, इसमें ज़रा हम देखेंगे, कुछ समझने की कोशिश करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि आगे क्या दिया गया है, ठीक है। तो सब लोग तैयार हो, चलो देखते हैं। ध्यान से देखो कि इस पिक्चर में क्या-क्या दिखाई दे रहा है आपको, एकदम ध्यान से देखिए, बताइए। हाँ, आप बोलेंगे घर दिखाई दे रहा है, हाँ जी घर दिखाई दे रहा है। उसके बाद क्या दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपको बाजू में दिख रही है, ये देखो फसल उगी हुई है, खेत है, ठीक। फिर उसके बाद और कुछ दिखाई दे रहा है, ये देखो काउ एंड बफेलोज एंड यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे हेन है, हेन, ये देखो, ये देखो दिखाई दे रहा है। उसके बाद यहाँ पे गोट है, गोट, ठीक है। और उसके बाद क्या है, यहाँ पे हेन और उसके कुछ चूजे हैं, छोटे-छोटे बच्चे हैं। और कुछ यहाँ पे आप देख सकते हो, जी हाँ, एक और चीज़ देख सकते हो, ये देखिए किसान के हाथ में क्या है, अच्छा ये आदमी के हाथ में क्या है बच्चों बताइए, ये कुदाल है, इसको क्या कहते हैं, कुदाल कहते हैं, ठीक है, फावड़ा है ना, जिससे खेत को, खेत में कोड़ा ओड़ा जाता है, मतलब खेत में जब मट्टी निकालना होता है तो इसकी हेल्प से निकाला जाता है, ठीक है। और कुछ दिखाई दे रहा है, और एक और चीज़ हमको दिखाई दे रहा है, वो क्या है, ये देखो यहाँ पे, ये आप लोग देख सकते हो हल, ये देखो हल, हल पता है ना पहले के लोग क्या किया करते थे, अब भी तो हल का उपयोग बहुत कम हो चुका है, शायद ही कोई करता होगा, लेकिन पहले ना लोग क्या करते थे, अपनी खेत की जुताई करने के लिए हल का उपयोग किया करते थे, हल और बैल। बैल क्या करते थे, देखो हल लगा रहता था, बैल ना उस चलते थे और खेत अपने आप, खेत क्या होता था, हल की सहायता से वो जुतता जाता था, मतलब उसकी जुताई की जाती थी। खेत जुताना मतलब क्या होता है, जैसे कि जो मिट्टी है ना उसको ऊपर नीचे ऐसे करना है, ठीक है, तो वो उसको कहते हैं हम लोग जुताई, ठीक है। तो ये हल की मदद से पहले की जाती थी, लेकिन अभी तो ट्रैक्टर वगैरह आ गए हैं। हम लोग भी अभी गांव में जाते हैं तो देखते हैं कि लोग अभी हल का उपयोग नहीं करते, हल का उपयोग तो कोई करता ही नहीं है समझो। जब भी अगर खेत में ऐसा, खेत को अगर जुताई करवानी है तो वो ट्रैक्टर को बुलाते हैं, ट्रैक्टर आता है, खेत की जुताई करके चला जाता है, ठीक है, बस उसको पैसे देने पड़ते हैं। समझ में आ रहा है आपको?
तो अभी ये सारी चीज़ें तो आपने देख लिया। अच्छा इसको देख के कुछ समझ आ रहा है ये घर किसका हो सकता है? ये सारी चीज़ें देख करके आपके दिमाग में एक वर्ड तो आया ही होगा कि ये घर है किसका, किसका है? किसान का घर है, फार्मर्स हाउस है ना, क्योंकि फार्मर ही तो है जो ये सारी काम करता है। और देखो अभी अगर ये किसान का घर नहीं होता, समझिए फार्मर का घर नहीं है, तो इसके यहाँ पे हल क्या कर रहा है बताओ, है ना? हल है मतलब ये किसान है, ये खेती करता है। यहाँ पे देखो गाय भैंसें बंधी हुई है, मतलब ये गाय और भैंसों को भी पाल रहा है। उसके बाद ये बकरियों को देखो ये दाना ये चारा खिला रही है, मतलब ये इसके घर पे बकरियाँ भी हैं, उसके बाद मुर्गियाँ भी हैं। समझ में आ रहा है आपको? तो इन सारी चीज़ों से हमने क्या समझा बताइए कि ये किस, ये घर किसका है? तो ये घर है किसान का। समझ में आया ना? चलिए अभी हम लोग ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन थोड़ा पढ़ते हैं और फिर समझते हैं कि Agriculture के अंदर कौन-कौन से व्यवसाय आते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चों अभी बिना कुछ देरी के हम लोग शुरू करेंगे इसको। तो यहाँ पे देखो क्या बोला जा रहा है, एकदम ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छा लेसन है। मैंने पहले ही बोला था बहुत अच्छा है, आपको बहुत सारी नई नई चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। कब आपको सब चीज़ें समझ में आएंगी? जब आप इधर ध्यान से देखोगे तब, ठीक है। इसीलिए ध्यान से पढ़ो, आपका ध्यान इधर उधर नहीं होना चाहिए, only in text book, text book में होना चाहिए और मेरी बात पे होना चाहिए कि मैं क्या बोल रही हूँ, ठीक है। एक घंटा बस पढ़ लो, उसके बाद से आराम करना, खेलना कूदना चाहे जहाँ। चलो अभी शुरू करते हैं। इसमें क्या बोला गया है कि in the picture shown above we see, we see a standing crop, a plough share etcetera. From this it becomes obvious that this is a farmer's house. देखो स्टूडेंट्स, अभी जो मैंने आपको बताया वही चीज़ यहाँ पे दी गई है कि ये जो ऊपर वाला पिक्चर है उसमें हम क्या-क्या देख पा रहे हैं। तो देख पा रहे हैं कि फसल क्या है, खड़ी है, स्टैंडिंग क्रॉप यानी कि फसलें उगी हुई हैं। उसके बाद प्लाउ शेयर है। प्लाउ शेयर मतलब क्या होता है स्टूडेंट, वही जो मैं हल की बात कर रही थी, हल का जो फाल होता है, ठीक है, ऐसे जिससे, अ, जुताई की जाती है वो हल का फाल, तो उसको क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, प्लाउ शेयर, ओके। तो ये सारी चीजें देख के आपको क्या समझ में आ रहा है कि this is a farmer's house, okay. And a farmers, अभी फार्मर क्या क्या करते हैं सुनिएगा। फार्मर कीप्स हेंस, वो हेंस को रखता है, शिप्स को रखता है, गोट्स को रखता है, राइट। शिप यानी क्या, भेड़े, भेड़ पता है ना, गोट मतलब बकरी है ना, किसान के घर पे होती है ना बकरियां। उसके बाद कैटल, कैटल यानी कि ये जो गाय भैंसे हैं ये हो गए कैटल, ठीक है, तो इनको भी वो पालता है। They are also seen in the picture, जो हमने पिक्चर में देखा था गाय और भैंसे भी थी, ठीक है। अच्छा वो किस लिए पालता होगा, आपको क्या लगता है गाय भैंसों को किस लिए पाला जाता है? अरे भाई उनसे दूध मिलता है तो दूध के लिए, दूध देखो अगर दूध मिलेगा तो वो क्या करेगा, देखो पहला तो उसके परिवार जो है, उसके पूरा परिवार वो दूध खा सकेंगे, और अगर ज़्यादा दूध हुआ तो उसको बेच भी सकते हैं, ठीक है, तो उससे उसको पैसा मिलेगा, यानी, अ, उसका जीवन अच्छे से चल पाएगा, उसको किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। क्योंकि हमको कमी कब होती है, जब हमारे पास पैसे नहीं होते, जब हमारे पास जो हमको चाहिए होता है वो चीज़ नहीं होता है, ठीक है, मतलब हम उसको खरीद भी नहीं सकते, हमारे, हमारे पास उतना पैसा भी नहीं होता है। लेकिन वही अगर ये किसान, ठीक है, अगर किसान ये सारे काम करेगा तो उसके पास पैसे आएँगे ना, दूध को बेचेगा तो पैसे, फिर फसल उगा रहा है उसको बेचा तो पैसे, तो फिर वो अपने आवश्यकताओं की मतलब जो भी उसकी नीड है उनको वो फुलफिल कर सकता है, राइट। तो इसीलिए वो ये सारे ऑक्यूपेशंस करता है, समझे। देखो यहाँ पे लिखा हुआ he gets milk eggs from, uh, from them, उससे उसको क्या मिलता है, तो मिल्क मिलता है, एग मिलता है, ठीक है। He sells hens goats to earn money, और वो क्या करता है, हेंस और गोट्स को बेच करके पैसे भी कमाता है, ठीक है। He does all this for his subsistence. अब वो ये सारी चीज़ें किस लिए करता है बच्चों, वो तो मैंने आपको पहले ही बता दी है। सबसिस्टेंस यानी उसके जीवन यापन के लिए करता है, उसका जीवन अच्छे से चल सके, किसी चीज़ की उसकी कमी ना हो, इसके लिए वो ये सारे ऑक्यूपेशंस, ये सारे काम करता है। All these occupations depend on natural resources, यानी ये जो सारे ऑक्यूपेशंस है जैसे कि फसल उगाना, फिर गाय भैंसों को पालना, फिर उसके बाद बकरियों को पालना, मुर्गियों को पालना, ये सभी किसके ऊपर डिपेंड होते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर डिपेंड होते हैं, राइट, सही है ना। क्योंकि गाय भैंसे क्या खाती है बताओ, क्या खाती है, घास खाती है। अब घास क्या किसी इंसान ने बनाया, वो तो एक नेचुरल रिसोर्स है ना। भले ही हम घास, घास वगैरह मतलब उसके लिए खेत लगता हो, लेकिन वो प्रकृति ने हमको दिया है, वो किसी इंसान ने बनाया है? No, it is a natural resource. Okay, so these occupations depend on natural factors, ये नेचुरल फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड होते हैं। All these fall under agriculture, और ये सारे किस में आते हैं बताइए, Agriculture में आते हैं। ये जो सारे ऑक्यूपेशंस मैंने आप लोग को बताए, ठीक है, हेंस को पालना, उसके बाद ये गाय भैंसों को पालना, मुर्गियों को पालना, तो ये सभी किस में आते हैं, Agriculture के अंदर ही आते हैं, ठीक है। Agriculture मतलब खाली बस खेती नहीं होता है भाई, जो किसान और अलग-अलग काम करता है वो सब भी Agriculture में आते हैं। अभी आप आगे भी देखोगे कि और कौन-कौन से ऑक्यूपेशंस हैं जो Agriculture के अंदर आते हैं। These occupations are supplementary to the cultivation of crops, यानी कि क्रॉप्स का कल्टीवेशन तो किसान है तो वो करेगा ही, वो तो Agriculture के अंदर आता ही है, लेकिन ये जो अलग-अलग, अ, ये ऑक्यूपेशंस है जो अभी मैं आपको कब से बता रही हूँ, शुरुआत से ही बता रही हूँ, ये सभी क्या होते हैं, कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स के ना, अ, सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री मतलब क्या होता है, पूरक होता है, यानी किसान क्या करता है, वो खेती के साथ साथ ये सारे काम भी करता है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना आपको। चलिए अभी आगे चलते हैं। तो अगर आपसे समझिए पूछ दिया, अगर आपसे एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि, अ, कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स यानी फसल उगाने के अलावा और कौन-कौन से ऑक्यूपेशंस हैं जो कृषि के अंदर मतलब Agriculture के अंदर आते हैं, तो आप क्या बोलोगे, यही जो मैंने आपको बताया कि ये मुर्गियों और कैटल का, कैटल मतलब ये गाय भैंसों का पालन पोषण, ठीक है। तो ये आप लिख सकते हो, आपको याद रहेगा ना, फिलअप्स में भी आ सकता है, ठीक है। तो बी केयरफुल अबाउट इट, जो भी पढ़ते हो उसको बस दिमाग में रखते जाओ। आप बोलोगे इतना कैसे याद होगा, अरे ये सारी तो बेसिक चीज़ें, ये तो आपको खुद ही मतलब अच्छा एक बात बताना, किसी का नाम कैसे याद रहता है? कोई चीज़ है उसका नाम कैसे हमको याद रहता है, उसी प्रकार से ये भी याद हो सकता है जब आप इसको एक इंटरेस्ट के साथ सीखोगे तब, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं स्टूडेंट। आगे यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि agriculture has a wide scope. Agriculture बस एक छोटा सा कहीं मतलब इतने में ही सीमित नहीं कि बस खेती कर लिया हो गया Agriculture, नहीं, it is a, it has a wide scope, ठीक है, इसका बहुत, अ, वाइड स्कोप है। For our basic needs of food and clothing we make use of plants and animals, यानी कि जो भी हमारी बेसिक नीड्स होती हैं फूड और क्लॉथिंग की, अ, ये जो है, अ, ये किससे फुल, पूरी होती है, इस, ये किससे फुलफिल होती है, तो प्लांट्स और एनिमल्स से, right. Besides the cultivation of different crops, rearing cattle, sheep and goats, maintaining poultry farms, keeping bees, sericulture, horticulture, orchardry, pisciculture, pig farming, emu, emu farming etcetera are included in agriculture. देखो यहाँ पे दे दिया। अभी मैं आपसे पूछ रही थी ना कि एग्जाम में आया तो क्या लिखोगे कि खेती के अलावा और क्या इंक्लूड है Agriculture के अंदर, तो देखो यहाँ पे एकदम साफ-साफ आपको लिख करके दि-, दिखा दिया गया है क्या लिखोगे। अगर ऐसा क्वेश्चन समझिए आ गया आपके एग्जाम में, then what will you write. See here, आपको ये लिखना पड़ेगा कि, अ, rearing cattle, sheeps and goats, maintaining poultry farms, keeping bees, sericulture, horticulture, orchardry, pisciculture, pig farming, emu farming are included in agriculture, ठीक है। तो ऐसे करके आप लिख सकते हो, समझ में आया। अभी इसका मतलब क्या है वो भी मैं आपको समझाऊँगी, ठीक है। तो अभी, अ, किसान खेती करता है तो खेत में क्या एक ही तरह की फसल उगाता है? नहीं, कई तरीके की फसल उगाता है, ठीक है। तो वो करने के अलावा और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो Agriculture में आती हैं, तो रेयरिंग कैटल यानी कि काउज एंड बफेलोज को रखना, उसके बाद शिप एंड गोट्स को रखना, ओके, शिप एंड गोट्स तो आपको पता ही होगा, शिप यानी भेड़े, गोट यानी बकरियाँ। फिर मेंटेनिंग पोल्ट्री फार्म्स यानी कि मुर्गियों का पालन वो, उसके बाद कीपिंग बीज, मधुमक्खी पालन भी होता है। मधुमक्खियों से हमको क्या मिलता है पता है आपको? शहद मिलता है, वैक्स मिलता है। तो जब मधुमक्खियों का कोई पालन करेगा नहीं तो कैसे मिलेगा, है ना। तो इसके लिए ये भी एक तरीके का ऑक्यूपेशन ही है जो लोग करते हैं और बहुत सारा मुनाफा मतलब प्रॉफिट कमाते हैं। फिर उसके बाद सीरीकल्चर। अच्छा, सीरीकल्चर क्या होता है? अभी आप आगे देखोगे सीरीकल्चर, फिर जाके हॉर्टिकल्चर भी होता है, ऑर्चिडरी भी होता है, पीसीकल्चर होता है, पिग फार्मिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के बारे में अभी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कि ये सभी Agriculture में आती हैं तो ये सभी हैं क्या, ठीक है। तो बिल्कुल भी चिंता मत करना कि ये नाम बड़े अजीब अजीब दिख रहे हैं, हॉर्टिकल्चर, ऑर्चिडरी, पीसीकल्चर, ये है क्या, अभी आपको सब कुछ पता चलेगा, ठीक है। बस आप आगे आगे पढ़ते जाओ। आगे चलते हैं बच्चों। तो in agricultural occupation resources like man power, animals, implements, in agriculture occupation resources like man power, animals, implements etcetera are used. देखो बच्चों, अ, जो आपके एग्रीकल्चरल ऑक्यूपेशन है तो इनको करने के लिए हमको कुछ रिसोर्सेज भी चाहिए होंगे, जैसे कि मैन पावर। बिना मैन पावर के कुछ भी काम तो नहीं हो सकता। अगर आप कोई भी काम करने जाओगे मैन पावर तो नेसेसरी है, without man power you can't do anything, right.
एंड मैन पावर तो चाहिए, देन एनिमल्स भी हमको रिक्वायर होते हैं। And last one is implements. Implements मतलब जो ये औजार वगैरह होते हैं ना, जैसे कि अभी समझो आप खेती करने जा रहे हो तो खेती ऐसे हो जाएगी, ऐसे ही खेत में पहुँच गए और खेती कर दी, ऐसे थोड़े ना होता है। आपको चाहिए होगा ये, अभी हमने देखा था ना वो खेत को अगर आपको मतलब मिट्टी निकालनी है, क्योंकि खेत में खाली बस ऐसे बीज लगा दिया बस इतना ही काम नहीं होता। अगर कोई घास वगैरह खरपतवार उगता है तो उसको हटाना भी पड़ता है, तब तो जाके फसल अच्छे से उगेगी उगेगी। किसान खेतों में बहुत मेहनत करते हैं तब जाके उनको वो गेहूँ, चावल, मक्के जो भी वो फसल उगाते हैं वो उनको उपलब्ध हो पाता है। ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? तो हमको इम्प्लीमेंट्स भी चाहिए होते हैं। ठीक है, advance advance technology is employed employed यानी अभी तो एडवांस जो टेक्नोलॉजी है, ठीक है, उसका भी यूज़ किया जाता है खेती करने के लिए। In agriculture cultivation of crops is considered to be the main and the most important occupation. अभी Agriculture में जो कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स है, मतलब फसलों को उगाना, ये क्या है, मेन मेन ऑक्यूपेशन है। उसके अलावा किसान ये बाकी काम भी करता है, ठीक है, तो वो सभी सप्लीमेंट्री है, लेकिन मेन क्या है यहाँ पे, कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स। ठीक है, तो फर्स्ट पेज आपको समझ में आ गया होगा, मैं ऐसा उम्मीद करती हूँ। कुछ भी इसमें डाउट है, अभी तो इंट्रोडक्शन चल रहा है इसका, अभी देखो पूरा डिटेल में ईच एंड एवरी टॉपिक को आप डिटेल में पूरा स्टडी करोगे। Okay okay let's start. Okay, अभी देखिए यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, पिक्चर्स जरा देख लीजिए, समझ लीजिए। हाँ जी, समझ आ रहा है? देखो मैं आपको बताती हूँ स्टूडेंट, पहले अगर आप लोग गांव कभी गए होंगे तो आपको पता होगा, वैसे तो हम गर्मियों में ही जाते हैं और गर्मियों में सब काम हो गया रहता है खेती का, लेकिन फिर भी मैं गांव में रही हूँ, मुझे पता है कि जब गांव में फसल उग जाती है, जैसे धान हो गया या फिर गेहूं हो गया, तो लोग क्या करते हैं, उनकी कटाई करते हैं। लोग मतलब हमारे जैसे लोग, ठीक है, जो फसल को उगाते हैं वो जाते हैं फसलों को काटते हैं। देखो जैसे ये काट रहे, दिखाई दे रहे हैं आपको, वो काटते हैं, फिर बाद में उसका उससे दाने मतलब अनाज के दाने मिलते हैं। ठीक है, तो वो तो पहले की बात थी, अभी भी गांव में लोग हाथ से भी काटते हैं और अब तो एक मशीन आ गया है फसल को काटने के लिए, मतलब अब हमको मेहनत नहीं करना पड़ेगा। पहले नहीं था तो पहले इतना मेहनत किया करते थे, खेतों में जाते थे, फसल काटते थे, तब जाके अनाज मिल पाता था, लेकिन अब तो मशीन आ गई। आपने कंपाइन का नाम सुना होगा, है ना, कंपाइन से क्या करते हैं, कटवा देते पूरी फसल को और अच्छे से आपका जो गेहूं के दाने जो भी होते हैं, ठीक है, वो आप लोग को मिल जाते हैं अनाज वगैरह। ओके, तो देखो यहाँ पे ये पहले इंसान क्या करते थे, तो ये तो ट्रेडिशनल हो गया ना, ट्रेडिशनल टाइप वो पहले किया करते थे, लेकिन अभी मॉडर्न टाइम में क्या होता है स्टूडेंट, अब तो मशीनें आ गई हैं, मशीन लगा लो, फसल पूरी की पूरी कट करके एकदम अच्छे से तैयार हो जाएगी। समझ आ रहा है? उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ दिखाना चाहूँगी, इधर आप ज़रा देखना, ये देखो यहाँ पे अभी जो मॉडर्न टेक्निक्स है, उस मतलब पहले सिंचाई तो दूसरे तरीके से किया जाता था, कुएं या फिर नहर वगैरह से सिंचाई किया जाता था।
लेकिन अभी मॉडर्न टाइम में क्या हो रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे देखना एक फव्वारे वाला, मतलब फव्वारे की हेल्प से क्या किया जाता है ना, खेती की जाती है। जो फसलें होती हैं उनके ऊपर पानी ऐसे, ऐसे छिड़काव किया जाता है पानी का। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो मैंने राउंड किया है ना स्टूडेंट, एकदम ध्यान दो, खाली बस मेरी तरफ नहीं, ये बुक में भी आप देखो, ठीक है। ये देखो, ये जो मैंने राउंड किया है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये पानी का फव्वारा ना ऐसे चलता रहता है और जो फसलें होती है उनके ऊपर वो जाता रहता है। फसलें मतलब जो पौधे होते हैं छोटे छोटे, उनके ऊपर वो जाता रहता है, तो उनसे उनको पानी दिया जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पे दूसरा अगर आप देखोगे तो ये भी एक मॉडर्न टाइप का ही, मॉडर्न टाइप में ही ये भी आएगा। आप लोग देखो इधर, ये देखो इधर, ठीक है। तो ये पाइप्स लगाए जाते हैं, उसमें क्या होता है, छेद होता है। तो जिस पौधे को पानी चाहिए होता है उस, मतलब उस ऐसे पौधे लाइन से लगा दिए जाते हैं, फिर पाइप को भी लगाया जाता है, फिर उसमें वो पाइप में छेद रहता है तो उसमें पानी जब भरा जाता है, ठीक है, मतलब पानी सप्लाई किया जाता है, तो वो जो छेद है उसके थ्रू वो पौधे को पानी चला जाता है, ठीक है। तो इससे पानी बचता है, पानी का वेस्टेज नहीं होता, क्योंकि अगर आप पानी ऐसे बहाओगे पूरे खेत में जाएगा, लेकिन पानी एक्चुअल में किसको चाहिए बताओ, वो पौधे को चाहिए, ठीक है, वो प्लांट को चाहिए। तो वो पाइप लगाने से एक फ़ायदा होता है कि हम लोग पानी को बचा करके रख सकते हैं। समझ में आ रहा है आपको? तो ये तो सभी मॉडर्न टेक्निक्स है, पहले ये सारी टेक्निक्स नहीं थी, ये फव्वारा पहले नहीं था, ये जो पाइप वाला है पाइप सिस्टम पहले नहीं था, लेकिन अभी मॉडर्न टाइम आ गया है ना, सब लोग मॉडर्न हो गए हैं, तो तो इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। अभी नीचे आ जाइए, यहाँ पे पहले मुर्गियों को ऐसे ही पाला जाता था, ऐसे ही बस ऐसे ही कभी घर के पिछवाड़े या फिर कभी खेतों में ऐसे पाल दिया जाता था, मतलब उनको रखा जाता था। लेकिन अभी देखना बच्चों, मॉडर्न टाइम में लोगों ने क्या किया, इसका बिजनेस स्टार्ट कर दिया है। जैसे कंपनी में कोई प्रोडक्ट बनाया जाता है, उसी तरीके से ये मुर्गियों का भी एक समझो एक कंपनी बना दी। देखो जैसे इनको कितने अच्छे से रखा हुआ है, देखो इधर एकदम लाइन वाइज, ठीक है, अंडे देने रहेंगे तो ये लोग अंडे देंगे, खाना रहेगा तो सबको लाइन से खाना दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये सभी बातें हैं, मतलब traditional and modern agriculture activities, ठीक है। ट्रेडिशनली कैसे होता था, अभी मॉडर्न टाइम पे कैसे हो रहा है, तो ये आपने देखा यहाँ पे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये थोड़ा-थोड़ा समझ में आया होगा और पूरा आपको समझ आ जाएगा ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन देखने के बाद, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं स्टूडेंट, ज्योग्राफिकल एक्सप्लेनेशन, इसमें हम क्या देखेंगे, ये, ये पिक्चर से रिलेटेड ही कुछ बातें हैं जो हम लोग समझ लेते हैं, जो समझना जरूरी भी है, है ना। लेसन समझ लिया तो समझो fill ups and objective type questions तो आपके एकदम इजी हो गए अगर लेसन समझा तो। और फिर जो क्वेश्चन आंसर्स है, बड़े-बड़े क्वेश्चन आंसर, उसके लिए आपको आंसर्स तो पढ़ने पड़ेंगे, समझना पड़ेगा, तभी कर पाओगे ना। लेकिन ऑब्जेक्टिव तो फिक्स हो गया जब आपने ये लेसन्स को अच्छे से कंप्लीट किया तो, ठीक है। चलिए देखते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि in the above picture we see the changes in agricultural practices. हाँ, हम लोग देख सकते हैं पहले कैसे हाथ से कटाई करते थे, अब मशीन लगा दिया, कटाई हो गई। देख सकते हैं ना कि कितने चेंजेस हुए हैं पहले एज कंपेयर। देखो पहले लोग हाथ से काटते थे, ज़्यादा टाइम लगता था, लेकिन मशीन आता है तुरंत काट करके चला जाता है, ठीक है, तो वो जल्दी हो जाता है। In the past primitive man had to had to wander in the forest to sustain himself on the collected forest produce. देखो बच्चों, अभी हमको हिस्ट्री में लेके जाने की कोशिश की जा रही है, हिस्ट्री में, हिस्ट्री मेडिवल पीरियड, ठीक है। प्राचीन काल में क्या होता था स्टूडेंट, लोग जो इंसान रहते थे वो बस ऐसे ही घूमते रहते थे, उनका कोई एक ठिकाना था क्या? नहीं, उनका कोई ठिकाना नहीं था। वो ऐसे ही इधर उधर घूमते रहते थे जंगलों में, जंगलों से जो उनको मिल जाता था वही वो खा लेते थे, फिर वहीं पे रहते थे, फिर सुबह होती थी चलने लगते थे। मतलब उनका कोई, जैसे अभी हमारा क्या होता है, घर होता है, इंसान दिन भर कहीं पे भी रहे लेकिन रात को अपने घर पे ही आता है, दूसरे घर पे जाता है, जहाँ पे वो घूम रहा है वहीं पे सो जाता है क्या? ऐसा तो होता नहीं है, ठीक है। कहीं पे भी रहो दिन भर, लेकिन रात को अपने घर पे ही आके सोते हैं, क्योंकि हमारा अभी एक ठिकाना है ना कि हाँ हम यहाँ पे रहते हैं, ये हमारा घर है, हम एक स्थायी है। लेकिन पहले जो मनुष्य होते थे वो स्थायी नहीं होते थे, वो ऐसे ही जंगलों में इधर उधर भटकते रहते थे, जो मिलता था खा लेते थे, आदि मानव, ठीक है, वैसा। तो फिर धीरे धीरे उनको क्या हुआ, देखो इसमें क्या क्या दिया गया मैं आपको समझा देती हूँ। फिर धीरे धीरे उनको खेती के बारे में पता चला तो वो लोग फसल भी उगाने लगे। अब फसल उगाने के लिए फसल ऐसी वैसी जगह पे उग जाती है क्या? नहीं, कोई कोई ही ज़मीन ऐसी होती है जहाँ पर फसल अच्छे से उगती है, जैसे कि नदी के किनारे का जो जो ज़मीन होती है वहाँ पर फसल बहुत अच्छी होती है, ठीक है। तो धीरे धीरे मनुष्यों को ये जानकारी भी प्राप्त हुई कि अगर नदी के किनारे, मतलब नदी के जो तट हैं उनके किनारे पे अगर हम फसल उगाएँगे तो अच्छे से हमारी फसल उगेगी। तो लोग क्या करने लगे, उन लोगों ने क्या किया, अपना एक स्थायी ठिकाना बना लिया कि, क्योंकि देखो जहाँ पे हम खेती कर रहे हैं, समझिए मैंने एक खेत लिया, उसमें मैंने अपने बीज लगा दिए, फसल उगा ली, तो अभी दूसरे दिन मैं उसको छोड़ करके मतलब या फिर कुछ समय बाद वहाँ से चली जाऊँगी क्या? नहीं, क्योंकि वो फसल उगाया तो मुझे वहाँ पे रहना पड़ेगा ना उसकी देखभाल के लिए, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो इसकी वजह से खेती के कारण ही लोगों ने अपना आ, एक, एक फिक्स एक स्थायी ठिकाना बनाया और फिर रहने लगे, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको। तो बस यहाँ पे वही दिया गया है। और फिर उसके बाद later he learn the art of cultivation and starting started getting greater production from the land. और फिर वो धीरे धीरे करके और विकसित होता गया तो ज़्यादा प्रोडक्शन वो लैंड से मिलने लगा। And then through this he could provide for the whole year's needs for food grains. और जब वो खेती करेगा तो उसको फूड ग्रेन्स मिलेगा, अनाज मिलेगा, जिससे वो साल भर खा सकता है खाना, ठीक है। He also started obtaining number of products through floriculture, horticulture, rearing animals, pisciculture, etcetera, ठीक है।
अब वो खेती करना तो सीख गया, खेती से उसको फूड ग्रेन्स मिलता था और उसी के साथ ही वो और भी ऑक्यूपेशंस उसने स्टार्ट किए, जैसे कि पीसीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर, ठीक है। तो वो इन सारी चीज़ों से भी अलग-अलग तरीके के प्रोडक्शंस लेने लगा, ठीक है। फिर अबंड क्या यहाँ पे abandoning nomadic life he undertook different occupations related to agricultural agriculture at the same place, यानी कि वो जो उसका नोमेडिक लाइफ था, यानी जो पहले जैसे ऐसे घुमक्कड़ी जीता रहता था, उसको छोड़ करके वो कौन सी लाइफ जीने लगा, मतलब वो लाइफ को उसने छोड़ दिया और वो अलग-अलग प्रकार के ऑक्यूपेशन करने लगा एग्रीकल्चर से रिलेटेड, जैसे कि पशुओं को पालना, ठीक है, पशु मतलब वो एनिमल्स वगैरह को पालना, फिर खेती करना, तो वो इंसानों ने ये करना चालू कर दिया। समझ में आ रहा है आपको? तो देखो हिस्ट्री में हम लोग गए थे, अभी आ गए मॉडर्न, मतलब इस टाइम पे आ गए, हिस्ट्री में गए थे ना नोमेडिक लाइफ, ठीक है, इंसानों की। चलिए ज़्यादा अभी तो हम Geography पढ़ रहे हैं ना, तो ज़्यादा यहाँ पे हिस्ट्री का बात नहीं करेंगे, हिस्ट्री आपको हिस्ट्री में पढ़ने के लिए मिलेगा। चलिए देखते हैं आगे, अभी हम लोग क्या देखेंगे student. Now let us get introduce to the different occupations that come under the scope of agriculture. देखो एग्रीकल्चर के अंदर जो अलग-अलग ऑक्यूपेशंस आते हैं उनके बारे में हम लोग पूरा डिटेल में स्टडी करेंगे। मैंने बोला था ना कि एक एक के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, बिल्कुल भी चिंता मत करना। चलो देखते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे क्या है, एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री मतलब क्या होता है, जो पशु होते हैं, एनिमल यानी क्या पशु, ठीक है, तो पशुओं को रखना, हस्बेंड्री मतलब क्या, पशुओं की देखभाल करना, उनको अपने घर पे रखना, वो हो गया हस्बेंड्री, ठीक है। तो rearing different animals and and obtaining various products from them are subsistence in the core of animal husbandry. अच्छा एक बात बताइए, ये जो पशु हैं इनको हम क्यों पालते हैं, इसका मेन मोटिव क्या है? तो जो भी पशुओं से हमको प्रोडक्शन मिलता है, जैसे कि अगर हम गाय भैंस पाल रहे हैं तो उनसे हमको दूध मिलेगा। अगर कोई मुर्गियों को पाल रहा है तो वो किस लालच में पालता है कि जब मुर्गियां बिकेंगी तो मुझे पैसे मिलेंगे, ठीक है। इसीलिए तो यही तो मेन मोटिव होता है ना कि उन पशुओं को पालना और फिर उनसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना, ठीक है, अपना जीवन निर्वाह करना, यही तो होता है ना मेन मोटिव। तो बस यहाँ पे वही दिया गया है। चलिए अभी एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे बच्चों, डेयरी फार्मिंग के बारे में। डेयरी फार्मिंग, अच्छा डेयरी मतलब क्या होता है, हम लोग कहते हैं ना डेयरी पे जा रहे दूध लाने, डेयरी, डेयरी क्यों कहते हैं, क्योंकि वहाँ पे दूध मिलता है, ठीक है, इसके लिए। तो डेयरी फार्मिंग में क्या होता है मैं आपको बताती हूँ। Cows, oxen, buffaloes etcetera are reared for agriculture related work. सुनिएगा बच्चों, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि काउज यानी कि गाय, ऑक्सन यानी कि बैल, फिर बफेलोज, ठीक है, तो इनको किस लिए रखा जाता था, फॉर एग्रीकल्चर रिलेटेड वर्क, मतलब एग्रीकल्चर से रिलेटेड कुछ काम होते थे तो इन लोग उसमें मदद किया करते थे। आप बोलेंगे आप ये लोग कैसे मदद करते थे, तो बैल के बारे में मैंने बताया था ना, खेत जुताई में बैल कैसे मदद करता था। उसी प्रकार से ये जो गाय या फिर बफेलोज हैं तो इनका जो गोबर है वो खेतों में खाद के रूप में उपयोग किया जा सकता है, ठीक है, किया जाता था।
ट्रेडिशनल चीज़ें आपको बता रही हूँ जो पहले लोग क्या करते थे। अभी भी गाँव में ऐसा होता है कि गाय के गोबर का उपयोग किया जाता है खेती के लिए, ठीक है। तो वो, अ, किस लिए किया जाता था, इनका मतलब किस लिए इनको पाला जाता था स्टूडेंट बताइए, फॉर agriculture रिलेटेड वर्क, ठीक है। तो आप आगे सुनिएगा, rearing milch animals and animals which can be employed is farming is also an occupation, यानी कि इनको पालना, ठीक है। देखो ये जो तीनों के नाम यहाँ पे हैं, काउज हो गए, बफेलोज या फिर ऑक्सन, ठीक है। एक तो खेती में ये मदद करते ही हैं, साथ ही साथ ये दूध भी देते हैं बैल को छोड़ करके, काउज एंड बफेलोज, ठीक है। तो एक तो दूध का भी फायदा हो जाता है, ऊपर से ये लोग agriculture में भी हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये भी एक तरीके का क्या है स्टूडेंट, ऑक्यूपेशन ही है, ठीक है, ये भी एक तरीके का काम है। It is considered to be an inseparable part of mixed farming, और मिक्स्ड फार्मिंग का ये इनसेपरेबल पार्ट है, यानी कि इसको कभी भी अलग नहीं किया जा सकता इससे, ठीक है। It has become quite commercial in recent times, और रिसेंट टाइम्स में ये थोड़ा सा कमर्शियल हो चुका है। In India it has started changing recently, और इंडिया में ये बहुत, मतलब चेंजेस क्या हो रहा है रिसेंटली, अभी ये चेंज हो रहा है धीरे धीरे। Commercial dairy farming is mainly undertaken for meat and milk, यानी कि जो कमर्शियल डेयरी फार्मिंग है वो मेनली किस लिए किया जाता है, तो फॉर मीट एंड मिल्क, ठीक है। तो अगर आपके एग्जाम में डेयरी फार्मिंग के बारे में पूछा तो क्या आप लिख सकते हो? जी हाँ लिख सकते हो ना, अभी अभी तो मैंने आपको पढ़ के बताया, समझ में आ रहा है। तो कंसेप्ट आप समझ जाइए, फिर आप फटाक से लिख, लिख सकते हो और full to full marks achieve कर सकते हो। देखो मैंने पहले भी बोला है और आज भी बोलती हूँ, कोई ज़रूरी नहीं है कि जो बुक में लिखा है वही आप लिखो, नहीं, आपको जो समझ में आया है वो लिखो। अगर आप ये लिखते हो तो टीचर को भी समझ में आएगा ना कि इस बच्चे ने समझा है, है ना, इस बच्चे ने पढ़ाई की है, इसको कुछ तो समझ में आए, तभी तो इसने खुद से लिखा ना, इसीलिए खुद से ट्राई करो लिखने का आंसर्स। ओके स्टूडेंट्स, चलिए अभी आगे बढ़ जाते हैं। तो आगे हम क्या देखेंगे student, sheep and goat rearing. तो शिप मतलब पता है आपको, भेड़े गोट यानी कि, अ, बकरियां, ठीक है। तो शिप एंड गोट रेयरिंग मतलब इन दोनों को पालना। तो क्या होता है, कैसे होता है, इनको कहाँ पे पाला जाता है, किस लिए पाला जाता है, वो मैं आप लोग को यहाँ पे बताती हूँ। चलो, this is also a traditional occupation, जैसे कि वो जो डेयरी फार्मिंग था ये भी ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन है, है ना। देखो पहले, पहले लोग गाय भैंसे वगैरह नहीं पालते थे, पालते थे ना for agriculture work as well as for, uh, milk, okay. तो अभी शिप एंड ये जो गॉट रेयरिंग है ये भी क्या है, एक ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन ही है। That is generally carried out in hilly areas, hilly tracts and semi arid, semi arid regions with dry climate. यानी कि अभी यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि ये जो, uh, मतलब ये जो ऑक्यूपेशन है, मतलब इनको पालना, ठीक है, तो ये जनरली कहाँ पे, अ, किया जाता था, मतलब कहाँ पे ये, अ, इनको पाला जाता था, तो जो हिली एरियाज होते थे, जो पहाड़ी एरियाज होते थे वहाँ पे, और जहाँ का क्लाइमेट थोड़ा कैसा रहता था, ड्राई रहता था वहाँ पे, ठीक है।
Sheep and goat survive on short grasses, shrubs and acacia which grow in remote hilly rural areas away from urban settlements. चलो मैं आपको समझाती हूँ एक एक चीज़ का मीनिंग, है ना। तो यहाँ पे सबसे पहले तो मैंने आप लोग को क्या बताया कि शिप एंड गोट को कहाँ पे स्टूडेंट, ये एक ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन है, ये बात ध्यान रखना। और कहाँ पे इन लोग को मोस्ट ऑफ कहाँ पे पाला जाता है, मतलब कहाँ पे इनको रखा जाता है, ठीक है। तो जो हिली एरियाज होते हैं वहाँ पे, और जहाँ का क्लाइमेट थोड़ा ड्राई होता है वो, ठीक है। और sheep and goat survive on short grasses, यानी कि जो शिप एंड गोट्स हैं, जो शॉर्ट ग्रासेस होते हैं, मतलब छोटे छोटे जो घासें होती है वहाँ पे ये लोग सर्वाइव कर सकते हैं। श्रब्स एंड अकेसिया, श्रब्स मतलब जो छोटे छोटे झाड़ झंकार होते हैं, अकेसिया मतलब क्या होता है ना, अकेसिया मतलब बबूल आपने सुना होगा वो, ठीक है। Which grow in remote hilly rural areas away from urban settlement, जो कहाँ पे ग्रो करते हैं, जो ना अर्बन सेटलमेंट से थोड़े दूर जो ग्रामीण भाग होते हैं ना, ठीक है, गाँव वाले भाग, वहाँ पे hilly hilly rural area, rural area मतलब ग्रामीण भाग, ठीक है, और थोड़े पहाड़ी इलाका, वहाँ पे ये लोगों को क्या किया जाता है, रखा जाता है, उनका पालन पोषण किया जाता है। In India it is mainly undertaken for meat, sheep rearing is carried out to obtain wool. और इंडिया में इन लोगों को रखा जाता है ओनली फॉर, मतलब मेनली किस लिए रखा जाता है, मीट के लिए। और दूसरी चीज़, ये जो शिप्स होती हैं, it is rearing is carried out to obtain wool, मतलब शिप से हमको क्या मिलता है, ऊन। अभी ठंडी आएगी, अच्छा मुंबई में तो ठंडी नहीं पड़ती, ठीक है, लेकिन थोड़ी थोड़ी सुबह सुबह पड़ती है ना, तो ऊन के स्वेटर पहन के जाते हो ना स्कूल, तो वो ऊन कहाँ से आता है, तो इन्हीं भेड़ों से आता है। समझ में आ रहा है आपको? तो ये भेड़ों को, भेड़ों को किस लिए रखा जाता है, तो फॉर ऑब्टेनिंग वूल, क्योंकि उनसे क्या मिलता है, उनके जो बाल होते हैं उससे ऊन हमको मिलता है। समझ में आ गया आपको? चलिए ये बात तो समझ गए। अब हम यहाँ पे आगे क्या देखेंगे स्टूडेंट, तो पोल्ट्री के बारे में देखेंगे। अच्छा पोल्ट्री मतलब क्या होता है, मुर्गियों का पालन, ठीक है, जहाँ पे मुर्गियाँ और भी जो पालतू पक्षी होते हैं, जो भी पक्षी पालने लायक होते हैं उनका पालन, तो वो हो गया, वो आता है पोल्ट्री के अंदर, ठीक है। तो keeping hens and other fowl is a common practice in all parts of the world, यानी कि मुर्गियों को रखना और भी जो पालतू पक्षी जैसे हैं मुर्गियों के जैसे उनको रखना, ये ना, ये मतलब पूरे वर्ल्ड में ये आ, काम किया जाता है। It is a traditional occupation, it is also a traditional occupation and today it is carried out as a household occupation and also on commercial basis. यानी ये जो एक्टिविटी है, ये जो ऑक्यूपेशन है, इसको हाउस होल्ड ऑक्यूपेशन मतलब हाउस होल्ड बेसिस पे भी किया जाता है और कमर्शियल बेसिस पे भी किया जाता है। अभी हाउस होल्ड और कमर्शियल थोड़ा मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ जिससे आपको समझ में आएगा। यहाँ पे देखना, ये तो हाउस होल्ड हो गया है ना, ऐसे ही मुर्गियों को लोग घर में रख लेते थे, तो वो क्या है, हाउस होल्ड, ठीक है। अभी के टाइम पे देखो, मॉडर्न टाइम पे देखो, ऐसे कमर्शियल बेसिस पे इनको रखा जा रहा है ना, पैसे अर्न करने के लिए। समझ रहे हो बात को? तो आप देख सकते हो कैसे मुर्गियों को एकदम लाइन से रखा गया है। तो अगर आप ऐसे करके कमर्शियल बेसिस पे ये ऑक्यूपेशन करना चाहते हो तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी इनको, इनकी, है ना। अगर केयर नहीं करेंगे तो ये बीमार भी हो सकती हैं, साफ सफाई का ध्यान रखना पड़ेगा, तभी तो ये अच्छे से ग्रो कर पाएंगे, अच्छे से बढ़ेंगे और आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो वही यहाँ पे दिया गया है कि running a poultry on a commercial basis require a lot of care, है ना, बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत पड़ती है। For this scientific methods are employed, और इसके लिए ना साइंटिफिक जो मेथड्स होते हैं उनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। In India, this occupation is generally located in areas close to the big cities as they provide a ready market for occupation. और इंडिया में ये जो ऑक्यूपेशन है ये जनरली कहाँ पे लोकेटेड होता है, कहाँ पे किया जाता है, तो सिटीज़ के क्लोज में, यानी जो शहर होते हैं उनके नज़दीक में ही कहीं पे किया जाता है। इससे क्या होता है, क्यों ऐसा कि सिटीज़ के नज़दीक में किया, अ, किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो शहरों के बाज़ार होते हैं, शहरों के जो मार्केट होते हैं वो अवेलेबल होते हैं ना, वो ला करके उनको यहाँ पे बेच सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ये ऑक्यूपेशन यहाँ पे लोकेटेड होते हैं, ठीक है। I hope कि आपको ये पोल्ट्री समझ में आ गया होगा। अभी हम लोग किसकी बात करेंगे स्टूडेंट, बी कीपिंग की, मधुमक्खी पालन। तो मधुमक्खियों को भी पाला जाता है, जी हाँ, मधुमक्खियों को भी पाला जाता है। शहद आपने कभी खाया है? तो कहाँ से आता है, कभी सोचा है इसके बारे में? किसी, आ, कि कौन बनाते हैं इनको? तो यही मधुमक्खियाँ ही बनाती हैं, ठीक है, बीज बनाती हैं। तो चलो बच्चों थोड़ा मधुमक्खी पालन के बारे में भी हम लोग पढ़ लेते हैं। तो this occupation is undertaken to obtain honey and wax. ये जो ऑक्यूपेशन है ये किस लिए किया जाता है स्टूडेंट, किस लिए किया जाता है? तो for obtaining, uh, to obtain honey and wax, ठीक है। ये, uh, जो बी कीपिंग है ये किस लिए किया जाता है? तो शहद पाने के लिए हनी और विक्स, विक्स यानी क्या होता है, मोम, ठीक है। तो इनसे हमको मोम भी मिलता है और हनी भी मिलता है, okay. Bees, uh, bees in order to collect honey, uh, hover around the plants that bear flowers. सुनिएगा बच्चों, ये जो बीज होती है, मधुमक्खियाँ होती हैं, वो हनी को कलेक्ट करने के लिए क्या करती हैं, जो अलग-अलग, अ, पेड़ पौधे होते हैं उनके फूलों पे जाती हैं, फिर उनका जो रस होता है उसको वो निकालती है ना। अलग-अलग जो पेड़ होते हैं उनके पौधों पे वो, उनके फूलों पे वो जा जा कर, जा जा करके बैठती है और उन्हीं से वो क्या करती है, हनी का निर्माण करती है। This promotes the process of pollination. और इसकी वजह से क्या होता है, जो पॉलिनेशन का प्रोसेस है ना, आ, मतलब वो जैसे कि सुनो मैं आपको बताती हूँ, जो फूल होते हैं, ठीक है, तो उस पर बीज वगैरह भी होंगे। अभी वो उड़ रही है, जा रही है, ठीक है, तो उसके हाथ पैर या फिर मुंह में वो बीज लगे रहेंगे, ठीक है, तो वो अलग-अलग जगह पे जाएगी तो वो बीज इधर उधर छोड़ते जाएगी, तो उससे क्या होगा, और जो पेड़ है वो, वो और अच्छे से ग्रो करेगा, उसमें और फल आएंगे, ठीक है, तो वो उसमें भी हेल्प, पॉलिनेशन में भी ये लोग हेल्प करते हैं। As a result the tree, the trees bear large number of fruits and crop yields increases, ठीक है, इस, इसका रिजल्ट क्या होता है कि ज़्यादा नंबर ऑफ फ्रूट्स ग्रो करते हैं, ठीक है, इनकी वजह से। Bee keeping is an important occupation with the respect to agriculture और बी कीपिंग भी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ऑक्यूपेशन है, ठीक है। समझ में आया आपको? तो यहाँ पे हमने बी कीपिंग भी पढ़ लिया है। तो अगर आपके एग्जाम में इससे रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कुछ भी आया तो आप लोग बड़ी आसानी से लिख सकते हो, लिख सकते हो ना। ओके, चलिए अभी नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे स्टूडेंट, पीसी कल्चर। तो पीसी कल्चर क्या होता है स्टूडेंट, फिश फार्मिंग। जैसे फिश को रखा जाता है ना, आ, मतलब सुनो, हम लोग अनाज की तो खेती करते हैं, ठीक है, अनाज की खेती करते हैं, क्यों? क्योंकि लोग उसकी डिमांड करते हैं, क्योंकि अनाज हम खाते हैं, उसी प्रकार से कई लोग फिश भी खाते हैं, ठीक है। तो तो फिश को भी एक ऑक्यूपेशन के तौर पे उसको किया जा सकता है ना, किया जा सकता है ना। तो वही आ गया इसके अंदर फिश, फिश फार्मिंग के अंदर, जिसको हम लोग पीसी कल्चर कहते हैं। तो अभी इसके लिए किया क्या जाता है, मैं, मैं आपको बताती हूँ। सुनो बच्चों, क्या किया जाता है ना, जो छोटे छोटे ना, छोटे छोटे या फिर बड़े बड़े तालाब बनाए जाते हैं और फिर उसमें पानी भरा जाता है, ठीक है। और फिर उसमें जो मछलियाँ होती हैं, जो फिशेस होती हैं, उनके बीज को उसमें, बीज मतलब आ, मैं आपको बताती हूँ, जैसे जैसे हर चीज़ का बीज होता है, तो अभी आप सोचोगे कि मछलियों का भी बीज होता है, मछलियों का बीज नहीं होता, लेकिन जो छोटी छोटी मछलियाँ होती होंगी, एक ही प्रकार की मछलियाँ, वो ला करके उसमें डाल देते होंगे, ठीक है, जिसकी वजह से जो मछलियाँ हैं वो क्या करती हैं, ग्रो करती हैं, ठीक है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि फिश सीड्स तो ला करके इसमें डाल दिया, ठीक है, इसमें फिश ग्रो कर जाएंगी, लेकिन और भी जो बड़े बड़े वाटर बॉडीज़ हैं उनमें भी तो ये फिशेस होती है, तो उन तो उनके होते हुए हमको ये छोटे छोटे तालाब क्यों बनाने पड़ते हैं? तो सुनो स्टूडेंट्स, मैं आपको बताती हूँ। देखो इसमें क्या होता है ना, अगर हम बड़े वाटर बॉडीज़ में जाते हैं, जैसे कि ओशियन, समुद्र में चले गए, सी में चले गए, ठीक है, ये मछलियों को पकड़ने के लिए, तो क्या होता है ना, जाल में बहुत सारी मछलियाँ आ जाती है, अलग अलग प्रकार के जो भी ऑर्गेनिजम्स वगैरह होते हैं वो सभी भी आ जाते हैं। फिर उनको क्या करो, आप क्लासीफाई करो कि कौन क्या है, क्योंकि हर एक मछली का एक दाम नहीं होता, अलग अलग दाम होता है, मतलब अलग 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 जैसे क्वालिटी के हिसाब से चीज़ें बेची जाती है ना, तो उनका प्राइस अलग, उनका प्राइस अलग। तो ऐसे में कितना, मतलब कितना ये देखो, पहला तो ये कि आप जा रहे हो समुद्र में मछलियों को पकड़ने, एक तो वो खतरा, ठीक है, ऊपर से वो आप आपके जाल में अलग-अलग प्रकार की मछलियाँ आ गई तो उनको भी अभी डिवाइड करो तो उसमें कितना टाइम लगेगा। इसीलिए अभी ये, ये जो पीसी कल्चर है ना, इसीलिए इसको शुरू किया गया है कि एक ही प्रकार के उसमें मछलियाँ उगाई, वो ग्रो की जाएंगी और फिर उनको आ, मतलब हम लोग ले जा कर के बाजार में बेच सकते हैं और उससे पैसे कमा सकते हैं। तो ये आता है पीसी कल्चर के अंदर। आई होप कि आपको समझ में आया रहेगा। समझ में आया मैंने आपको क्या बताया स्टूडेंट, क्या समझ में आया बताइए, कमेंट करके बताना जरूर। हाँ पूरा पढ़ करके भी बताऊंगी, बिल्कुल भी चिंता मत करो, सब कुछ बताऊंगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जो मैंने आपको बताया वही चीज लिखी हुई है, सुनो। Farms, uh, farm pro, uh, farm ponds are dug out for this purpose, ठीक है, तालाब बनाया जाता है। Water is stored in such ponds, और इन पॉन्ड्स में क्या किया जाता है, वाटर को स्टोर किया जाता है। Fish seeds are release to the ponds, और फिर जो फिश सीड्स होती हैं, अ, फिश मतलब मछलियों के जो बीज होते हैं उनको उसमें डाल दिया जाता है। For this seeds of fresh water species are used in order to, मतलब सुनो अभी इसके लिए ना कौन से सीड्स का यूज़ किया जाता है, कौन से फिश के सीड्स का यूज़ किया जाता है, तो वो फिश जो फ्रेश वाटर में रह सकती हो, ठीक है, मतलब मीठे पानी में वो लोग रह सकती हो, जीवित रह सकते हो, अच्छे से वो रह सकती हो, उन्हीं फिशेस को उसमें डाला जाता है। In order to achieve the best growth of fish scientific methods are employed, और बेस्ट ग्रोथ पाने के लिए साइंटिफिक मेथड का भी यूज़ किया जाता है, ठीक है, साइंटिफिक मेथड से मछलियों को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करवाया जा सकता है। Fishing in an open seas has a number of risk factors, यानी कि अगर आप ओपन सीज में जाओगे, कोई बड़े से समुद्र में जाओगे फिशिंग करने के लिए, मछलियों को पकड़ने के लिए, तो वहाँ पर रिस्क होता है, ठीक है। So different types of fish and other aquatic organisms can caught in the fishing nets, और नेट में अलग-अलग प्रकार की, अ, जो ऑर्गेनिजम्स है वो भी आ सकते हैं। फिश तो आएंगे लेकिन उन्हीं के साथ साथ और भी जो ऑर्गेनिजम्स है वो भी आ सकते हैं। Separating them become a major task, और फिर उनको सेपरेट सेपरेट करना, क्लासीफाई करना, तो ये तो बहुत बड़ा टास्क होता है। All organ, all organisms do not fetch the same price, और हर एक ऑर्गेनिज्म का सेम प्राइस नहीं मिलता है, सबका अलग-अलग होता है। All this factors lead to the rearing specific type of fish species separately, और इसी की वजह से, इसी की वजह से एक अलग, अ, फिश टाइप, मतलब ये पीसी कल्चर आया, जिसमें एक, एक अलग टाइप के फिशेस को एक ही तालाब में मतलब ग्रो करवाया जाता है, ठीक है। Pisciculture developed out of these efforts, और इसी के लिए पीसी कल्चर की शुरुआत की गई है। अब देखो यहाँ पे कुछ, अ, फिशेस के यहाँ पे नाम दिए गए हैं, जैसे कि आप लोग जानते होंगे शायद से, वाम, रोहा और रावस, जिसको इंडियन सालमान कहा जाता है, फिर कोलंबी, तो ये, अ, सभी मतलब फिशेस को ग्रो करवाया जाता है, ठीक है। तो ये सभी, ये आ गया बच्चों पीसी कल्चर में। I hope कि आपको ये भी क्लियर हुआ रहेगा। पीसी कल्चर समझ में आया ना? पीसी कल्चर मतलब याद रखना फिश फार्मिंग, पोल्ट्री मतलब मुर्गियों का पालन, फिर शीप एंड गोट रेयरिंग मतलब भेड़े और बकरियों का पालन, उसके बाद वो था ना, अ, कैटल फार्मिंग, डेयरी फार्मिंग मतलब जो आपके कैटल्स होते हैं उनको पालना। अब नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे स्टूडेंट, यहाँ पे हम क्या देखेंगे, तो यहाँ पे हम देखेंगे सीरी कल्चर। सीरी कल्चर मतलब क्या होता है, यहाँ पे तो कोई पिक्चर ही नहीं है, कुछ भी हिंट नहीं है, तो कैसे पता करें, मैं बताती हूँ ना मैं किस लिए हूँ, जो नहीं आएगा वो आपको बताऊंगी। तो सीरी कल्चर मतलब क्या होता है ना स्टूडेंट, इसमें ना, आ, अच्छा आप एक बात बताइए, आप कभी बाज़ार में जाते हैं तो रेशमी कपड़े देखते हैं ना, ये दुकानदार कहते हैं ये देखो ये रेशम के कपड़े हैं, ये रेशमी है, रेशमी, रेशम के धागे हैं, ठीक है। तो ये रेशम आता कहाँ से है, कहाँ से आता है? वही सीरीकल्चर से ही तो आता है स्टूडेंट। देखो यहाँ पे silk thread is obtained from the cocoon of the silk moth, यानी जो सिल्क मोट मतलब जो वो रेशम का कीड़ा होता है, ठीक है, वो ककून बनाता है, ठीक है, जिससे सिल्क थ्रेड ऑब्टेन किया जाता है। सिल्क का जो धागा आप देखते हो वो इसी से ऑब्टेन किया जाता है, समझे। जो रेशमी वस्त्र पहनते हो, रेशमी क्लॉथ, ठीक है, तो वो भी इसी से आता है। These threads are very fine and strong and from these one can weave soft silk cloth. और ये जो आपके, ये जो आपके थ्रेड होते हैं ये ना बहुत ही महीन होते हैं और कैसे होते हैं, बहुत मजबूत होते हैं। कभी रेशम का धागा ऐसे तोड़ करके देखना, नहीं टूटेगा, क्योंकि वो, वो ऐसा बना ही होता है, ऐसा मजबूत होता है, ठीक है। सो, आगे क्या है, और इन्हीं से देखो बच्चों, ये रेशम के धागे से ही रेशमी कपड़े भी बनाए जाते हैं। Getting silk thread, thread from cocoons and manufacturing silk cloth are independent occupation. इसको आप समझिएगा। देखो बच्चों, getting silk threads from cocoon, जो ककून्स होते हैं उनसे थ्रेड ऑब्टेन करना, मतलब उनसे धागा बनाना, वो अलग है, वो अलग ऑक्यूपेशन है, ठीक है, वो दूसरे जगह पे किया जाता है। और फिर उस धागे से क्लॉथ बनाना, कपड़े बनाना, सिल्क बनाना, वो एक अलग ऑक्यूपेशन है, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा, ऐसा नहीं कि सबको एक ही मिला दिया, धागे बनाए जाते हैं फिर जाके उससे कपड़े भी बना लिए जाते हैं, ऐसा नहीं होता है। धागा बनाना एक अलग है, फिर उस धागे से कपड़े बनाना वो अलग ऑक्यूपेशन है, ठीक है। They are not included in agriculture, और ये दोनों Agriculture के अंदर नहीं आते हैं, ठीक है। जैसे अ-, अभी तक हम ये जो जितनी भी चीज़ें पढ़ रहे थे, पोल्ट्री हो गया, पिसीकल्चर हो गया, ठीक है, तो ये सभी Agriculture में आ रहे थे, और सीरीकल्चर भी Agriculture में ही आता है, लेकिन उस, अ, देखो वो ककून से धागा बनाना, ककून तक तो ठीक है, वो आया Agriculture के अंदर, सीरीकल्चर, ठीक है, उसमें Agriculture के अंदर ये आया, लेकिन उससे धागा बनाना और फिर उससे कपड़े बनाना ये Agriculture में इंक्लूड नहीं होता है, क्योंकि वो तो एक अलग ऑक्यूपेशन हो गया ना, वो अलग है, ठीक है, ये कोई किसान नहीं करता है, समझ में आ रहा है। अच्छा, धागे आपके पास तो ये जो बना रहे हैं उसका कपड़ा, ये तो दूसरे किसी, अ, कंपनी में बनता है ना, तो वो अलग हो गया। फिर different organisation supply silk moth eggs to the farmers, और अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या करते हैं, फार्मर्स को, अ, सिल्क मोथ मतलब वो रेशम के कीड़े के अंडे देते हैं और फिर वो किसान लोग उससे उनको मतलब ग्रो करवाते हैं।
Leaves of mulberry trees are the main food for these silk worms. अभी ये जो सिल्क वॉर्म्स होते हैं इनका मेन खाना क्या होता है, ये लोग क्या खाते हैं? तो जो मलबेरी होता है, मलबेरी मतलब क्या होता है कि सहतूत, सहतूत का नाम सुना है, तूत कभी खाया है? तो उसके जो पत्ते होते हैं ना उनको ये लोग खाते हैं। तो और हमको पता है ये जो मलबेरी ट्रीज होती हैं ये कितने सालों तक सर्वाइव कर सकते हैं, तो पंद्रह सालों तक सर्वाइव कर सकते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, the expenditure of planting the trees every year is saved, यानी कि बार बार ट्रीज को प्लांट करना, ठीक है, तो उसमें जो लगने, देखो बार बार ट्रीज को हम क्या करेंगे, उगाएँगे, प्लांट करेंगे हर साल, तो वैसा नहीं करना पड़ता ना। कोई चीज़ होता है तो उसको, जैसे अगर मैं गेहूं की बात करूँ तो वो हर साल लगाया जाता है, फिर, अ, फिर क्या किया जाता है, फिर उसको काटा जाता है, मतलब हर साल लगाना पड़ता है। लेकिन ये जो सहतूत है वो पंद्रह सालों, सालों तक चलता है, तो एक बार लगा दिया तो एक पेड़ से ही आपका काम हो जाएगा, ठीक है। एक, एक बार लगा दिया तो, तो पंद्रह सालों की छुट्टी, फिर आप ये ककून्स, ये, अ, रेशम के कीड़े को, कीड़े, कीड़े का पालन पोषण कर सकते हो और उससे ककून को ऑब्टेन कर सकते हो, ठीक है। मतलब इसमें ज़्यादा लागत नहीं लगती है, ठीक है। तो ये क्या हो गया स्टूडेंट, सेरीकल्चर। अब हम किसकी बात करेंगे, नर्सरी की बात करेंगे। नर्सरी किसने नाम नहीं सुना, सबने सुना होगा, है ना। नर्सरी मतलब वो छोटे बच्चों वाली नर्सरी नहीं, नर्सरी मतलब जहाँ पे वो प्लांट्स वगैरह दिए जाते हैं, बहुत अलग-अलग प्रकार के प्लांट्स रहेंगे। अगर किसी को कोई चीज़ चाहिए होता है, किसी चीज़ का पेड़ चाहिए होता है, तो वो लोग क्या करते हैं, नर्सरी में जाते हैं, वहाँ से पेड़, अ, या फिर पौधा खरीद करके लेकर के आते हैं, ठीक है। तो वो हो गया नर्सरी। तो ये भी एक तरीके का ऑक्यूपेशन ही है जो Agriculture में ही आता है, ठीक है। तो in the last few years the area under floriculture, cultivation of medicinal and, and aromatic plants and horticulture has increased. This plantation requires a high standard of seedlings. फिर उसके बाद क्या है, cutting bulbs and seeds. This has led to the development of nurseries. Nurseries give good returns. इसको आप समझिएगा बच्चों थोड़ा ध्यान से। यहाँ पे कुछ अलग-अलग वर्ड्स आए हैं, पर आप बिल्कुल भी चिंता मत करना, मैं आपको बता दूंगी। देखो क्या बोला गया कि in the last, in the last few years, यानी कि बीते कुछ दिनों में, कुछ, कुछ सालों में, the area under floriculture, floriculture मतलब क्या होता है स्टूडेंट, जिसमें फूलों की खेती की जाती है, वो आ गया फ्लोरिकल्चर, ठीक है। तो area under floriculture, cultivation of medicinal, medicinal and aromatic plants. Medicinal मतलब जो औषधियाँ वगैरह होती है ना वो, और एरोमेटिक मतलब जो सुगंधित, सुगंध देने वाले जो प्लांट्स होते हैं वो, ठीक है। एंड हॉर्टिकल्चर हैज इंक्रीज, तो ये सारी चीज़ें क्या हुई है, पिछले कुछ वर्षों में इंक्रीज हुई हैं। This plantations require a high standard of seedlings. अभी अगर आपको ये सारे आ, मतलब ये सारे पौधे लगाने हैं, प्लांटेशन करना है, तो आपको क्या-क्या चाहिए होता है स्टूडेंट्स? हाई स्टैंडर्ड का, यानी उच्च गुणवत्ता वाला, ठीक है। हाई स्टैंडर्ड मतलब अच्छा होना चाहिए, ऐसे कुछ भी बीज लगा दिया तो ऐसे थोड़े ना प्लांट आपके ग्रो कर पाएंगे, ठीक है। अच्छे बीज की ज़रूरत पड़ती है। फिर कटिंग्स, कटिंग्स मतलब क्या, वो कई पौधे ऐसे होते हैं ना जिनका कलम आप लगा दोगे तो भी वो ग्रो कर जाते हैं, तो वो भी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। उसके बाद बल्ब, ठीक है, कई पौधे पौधे ऐसे होते हैं जिनका बल्ब अगर आप लगा दोगे तो वो ग्रो करते हैं, ठीक है। तो बल्ब एंड सीड्स, तो हमको अगर आ, ये प्लांटेशन मतलब करना है तो हमें हाई क्वालिटी के सारी चीज़ें चाहिए होंगी उनके बीच, है ना, ऐसे थोड़े ना कुछ भी लगा देंगे। So this this has led to the development of nurseries. तो इसकी वजह से नर्सरीज का क्या हुआ है, विकास हुआ है। इसके लिए तो नर्सरीज को बनाया गया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अच्छी क्वालिटी के सीड्स वगैरह मिलते हैं आपको, समझ में आ रहा है, है ना। अगर आपको कोई भी, समझिए आम का पेड़ लगाना है तो ऐसे कोई भी आ, कोई बेकार आम है उसको ला करके लगा दोगे अच्छा पेड़ उग जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको क्या करना पड़ेगा, अच्छे अच्छा बीज उसका चाहिए होगा, तभी आप अच्छा आम आ, आम का पेड़ आपको मिल पाएगा। तो ये अच्छे बीज आपको कहाँ से मिलेंगे, तो वही नर्सरी से मिलेंगे। नर्सरी में जाइए और पौधा लेकर के आइए आम का, ठीक है। फिर वहीं अगर मैं किसी फूल की बात करूँ तो समझिए आपको गुलाब का फूल चाहिए, तो ऐसे कुछ भी कहीं से भी गुलाब का आपको ये कलम मिल गया और ला करके लगा दिया तो हो जाएगा अच्छे से, नहीं, उसके लिए भी अच्छी क्वालिटी वाला चाहिए, तो अच्छी क्वालिटी का मिलेगा कहाँ से, नर्सरी से मिलेगा, ठीक है। तो लोग जाते हैं नर्सरी से खरीद के लाते हैं। अब नर्सरी का इसीलिए तो विकास हुआ ना, वहाँ पे अच्छी अच्छी क्वालिटी के सीड्स वगैरह होते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, ये देखो ये है नर्सरी, दिखाई दे रहा है, समझ में आया ना। तो बच्चों यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। अब हम अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है ना स्टूडेंट, टाइप्स ऑफ फार्मिंग। तो ये भी कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, मैं आपको वो नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी, लेकिन उसके भी पहले थोड़ा सा ग्रीन ग्रीन हाउस फार्मिंग के बारे में समझ लेते हैं। डू you know, देखो यहाँ पे दिया गया है ग्रीन हाउस फार्मिंग क्या होता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ग्रीन हाउस फार्मिंग मतलब क्या ना, देखो क्या किया जाता है, जैसे आप लोगों ने कभी आ, सुना होगा शायद से, अभी तो आप शहर में रहते हो तो नहीं सुना होगा, लेकिन गांव में हमने सुना है। क्या कहते थे ना, ठंडी के दिनों में कभी फसलों को पाला लग जाता था। पाला मतलब क्या, उनको जैसे हमको कैसे ठंडी लग जाती है, हम बीमार पड़ जाते हैं, उसी तरीके से जब फसल होते हैं ना उनको भी ठंडी लग जाती है, तो वो अच्छे से अच्छे से पूरा ग्रो नहीं कर पाते, ठीक है। तो उसी के लिए किसकी ज़रूरत पड़ी, ग्रीन हाउस की ज़रूरत पड़ी, ग्रीन हाउस फार्मिंग की। इसमें क्या किया जाता है ना, जो आपके पौधे होते हैं उनको लगाया जाता है, फिर उनके चारों तरफ ना प्लास्टिक की कवरिंग लगा दी जाती है, ऐसे प्लास्टिक बड़े बड़े, देखो यहाँ पे, ये देखो, ये देखो, ये तो बहुत बड़ा है, छोटे छोटे भी लगाए जाते हैं पौधों के पास में, तो वो वो भी ग्रीन हाउस ही है। और ये बड़े बड़े लगाए गए, ये भी क्या है, ग्रीन हाउस है। इससे क्या होता है ना, पौधों को ठंडी से बचाया जा सकता है, ठीक है, पौधों को गर्मी मिलता है और वो अच्छे से ग्रो कर पाते हैं।
ठीक है बच्चों, क्योंकि सूर्य का प्रकाश आता है, फिर उसमें गर्मी हो जाती है और उनको गर्म एनवायरनमेंट मिलता है, है ना, जिसकी वजह से ये लोग अच्छे से ग्रो कर पाते हैं। तो ये हो गया ग्रीन हाउस फार्मिंग। क्लियर है ना ग्रीन हाउस फार्मिंग? अगर किसी ने पूछा तो आप लोग बता सकते हो, जी हाँ बताइएगा जरूर, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। तो ये ग्रीन हाउस फार्मिंग हो गया। अब टाइप्स ऑफ फार्मिंग हमको पढ़ना है, बहुत मज़ा आएगा आपको आगे भी पढ़ने में, ठीक है। तो ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे स्टूडेंट्स। तब तक के लिए जितना मैंने सिखाया है उतना अच्छे से पढ़ो। कुछ भी डाउट रहे तो आप मुझसे पूछ सकते हो, मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.